है है नमस्कों यूटीब फैमली दिसी देव हैर आश्या करता हूँ आप लोग ठीक होगे और यूटीब से अपने फैविर्ट सौंग सीख रहे होगे तो मैं भी आपके लिए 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 रोमेंटिक सौंग जो की रिक्वेस्ट वेदा और उनना अर्जेंटी बुलादा तो अनके लिए है तो उमित करता हूँ कि यह आप लोग सब सीखेंगे इसको और इजली खिलिए करेंगे और मुझे इंस्टाग्राम पर और सेंड भी करेंगे टिक है तो आई इजली समस्कों स्टार्ट करते हैं तो गाज मैं सबसे पले नॉर्म पले करता हूँ ताकि मुझे समझाने में भी और आपको समझने भी इजी हो जाए और हम जल्दी सीख जाए ठीक है और कोशिश करना कि आप इस सारे नोट को जो मैं भोलने वाला हूँ उसको आप डायरी में लिखते रहो ताकि आप जल्दी कैच कर सब ठीक है दन बी 9 टीक है याने की चाहिए तो आप यहां पर वी 10 पर दो बार पले करके पीछे स्लाइड भी कर सकते हैं और अगर स्लाइड नहीं कर सकते हैं तो आप सिंपल फिंगर पूट कर सकते हैं ठीक है अब इसका आगे देखते हैं हमने खतम किया नाइन पर इसके बाद आपने करना है जी एलेवन जी नाइन वह पर जी एलेवन देन बी ट्वेल जब इसको आप पूरे को जोड़ दोगे प्रैक्टिस करने के बाद कुछ टाइमिंग के साथ सब्सक्राइग वह ऐसा हैगा अब इसके दूसरे लाइन देखते हैं दूसरे लाइन स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहँ कि फर्स्ट लाइन की आप दस बार बार प्रैक्टिस कर लेना ताकि वह अच्छी से किलिए हो जाए टैमिंग के साथ आजाए और गाने के साथ ही पिलेगा लेना ठीक है और फिर तो यह मैं डायट इसके नोटेशन बता जाएथा हूं क्योंकि यह भी इजी है हमने प्ले किया बी टैन देन बी ट्वेल देन बी फोर्टीन देन अब इफोर्टीन प्ले करेंगे मैंने कहां किया हैं से फिंगर को टर्न कर दिया और नीचे की स्टिंग फ्रैस होगई तो आ आप इस भी फोर्टीन देन बी ट्वेल बी टैन बी नाइन देन अब जी एलेवन देन जी एलेवन आप चाहतो एलेवन का जज्सांड खत्म होने वाला होगा ना लाश के तुम मेंफूंड उसका तुम बैक स्रेट कर सकते हो वह अच्छा लगया ठीक है तो जब आप इसकी आप इसकी भी पंदर भी पार पचास पर प्रैक्टिस कर लोगे तो यह भी किलिर हो जाएगा कुछ इस तरह से पिले होगा ठीक है तो इवाप ना सुरु से पिले करना हूं तैसे मैं कहूं तुझी से रहना तेरे दिले झाल